कि कण कण में भगवान, वो वाली जो फिलॉसफी है उसी की बात है कि उसी का रूप, वही एनर्जी हर तरीके से मैनिफेस्ट हो रही है। तो ये धर्म कभी भी छोड़ने वाली बात नहीं करता है, जो हमें बार बार समझ में आता है, जो कई बार हम कहते हैं अच्छा तो क्या हिमालय पे चले जाएं, no, nobody is saying that, because आपके लिए रिलीजन का कॉन्सेप्ट ही अलग है। या लोग जैसे आप आम घरों में बोलचाल में देखते होंगे, अरे अब तो उम्र हो गई, अब तो भगवान की तरफ मुंह कर लो। क्यों? अच्छे काम के लिए जीवन जब मरने की कगार पे है तब जाना है उधर। अगर जीवन में जागृति जागरण पहले आ जाए तो कुछ बुरा हो जाएगा। अरे अभी तो तुम जवान हो यार, ये क्या बातें करते हो तुम लोग, ऐसे बातें करते हैं। तो ये समाज की जो बीमार हमारी सोच है कि नहीं एक खास उम्र में आपको उधर जाना है, क्यों? सब उसी रास्ते को अपनाएंगे। अगर वो जवान भी है, यंग है, तब तो उसके पास ज़्यादा एनर्जी है, अभी वो ज़्यादा सोच समझने की ताकत रखता है। तो अगर कोई एक मुश्किल पाथ है जिसको आसानी से लोग नहीं समझ पाते या उसको प्रैक्टिस में नहीं उतार पाते, तो वो तो बिल्कुल शुरुआती चरण में जाना चाहिए। तो उसी तरीके से हम Spirituality और रिलीजन को भी लेते हैं कि इसका मतलब हम त्यागने की बात कर रहे हैं, नहीं। इसीलिए सही मायने में ट्रूली स्पिरिचुअल लोग होते हैं वो जो हमारा ये फिजिकल एस्पेक्ट है, मटीरियल वर्ल्ड है, उससे तो भरपूर होते हैं, वो तो छोड़ के नहीं जाते, बिकॉज सही मायने में अगर वो स्पिरिचुअल बीइंग है तो मटेरियल तो आ ही जाएगा, उसकी चिंता ही नहीं करनी। इधर आम आदमी मटेरियल के पीछे भाग रहा होता है और सोचता है सारे कुकर्म पाप कर लूं, उसके बाद फिर बुढ़ापे में जाके यज्ञ हवन और दान दक्षिणा करूंगा तो जो पाप है वो धुल जाएंगे टाइप। ये नॉर्मल मेंटालिटी है। अभी तो कर लो सारे कुकर्म, वहां जाके इतना चढ़ावा चढ़ा देंगे, दान दे देंगे, सारे पाप धुल जाएंगे। तो ये ये कॉमन मेंटालिटी है। बल्कि जो सही मायने में स्पिरिचुअल है वो किसी तरह के कुकर्म में संलिप्त नहीं होगा। और मटीरियल, ये भौतिकता हमारे ही लिए है, यहाँ कहीं छोड़ने की बात ही नहीं है, सभी को एक्सेप्ट करने की बात है।